इस वक्त की एहम खबर से कर लिते हैं शुरुआत भारत छोड़कर लंदन फरार विजय मालिया के प्रत्यरपन को लेकर ब्रिटन की कोट में आज सुनवाई हुई कोट ने परियाप सबूत के अभाव में मालिया की जमानत चार दिसंबर तक बढ़ा दी है आज भारती जांच एजनसिया मालिया के खिलाफ परियाप सबूत नहीं दे पाई और अब इस मामले की अगली सुनवाई 6 जुलाइ को होगी जिसमें मालिया को पेश नहीं होना पड़ेगा मालिया ने भारती जांच एजनसियों पर ही सवाल खड़े करते हुए कहा कि उन्हें जाज एजन्सियों और भारतिय कोर्ट पर भरोसा नहीं है इसलिए वो भारत नहीं आ रहे हैं इससे पहले कोर्ट में पेश होने से पहले पत्रकारों ने मालिया से कुछ सवाल पूछे कुछ के जवाब तो उन्हों ने दिये, कुछ सवालों के जवाब थोड़े अन्मने धंग से दिये करीब एक मिनिट के सवाल जवाब के सिलसले में मालिया ने यही बात बार बार दोहराई कि उनके पास परयाप सबूत हैं और वो निर्दोश साबुत होंगे तो 6 जुलाई को मालिया को पेश होने से छूट यहाँ पर मिल गई है कि अंगले कम पेश अनुलाई के सब्सक्राण के लुचान कि अगया को जर्द फिस निवेंग अजब जर फिस निवेंगे जिए सिस निवेंगी आपकों मान्चेज ट्रव्र भी ते लिए प्रियंग है कि जिए स्थ मानें इस इस लाइट इस लाइटू प्संहाथ प्सपरी , मिलड है भ 있을 नव गषय है, प्स़रे बंदिति अगल करको से कान। ओडन ढूमालिया प्सकेट काम लेकार बंद्दा है अब कहले के वो के और ये ये ऐफीज जगो भीजु QUESTIONS इह रविए लुजů वाहर जारा, देज हो वीछ घपा अभयसेर बहुषट को युछ गर ईकंड उनन ehod इ हा यह लिए लुफ वे खनाओ ऴर जहार लोली तेब यू लग्वटर मैं निए्टे की टिंवाओ लू नहिए्ट लुशज हैं? और माल्या के प्रत्यारपन को लेकर यहां पर सुनवाई थी, अब अगली सुनवाई 6 जुलाई को होगी, हाला कि इस 6 जुलाई की पेशी में उन्हें यहां पर पेश होने की जरुरत नहीं है, और उनके वकील यहां पर उनका केस कोट के सामने रखेंगे, मेरे साथ मेरे से होगी राजेश तिंग जुड़ गए हैं, 37, R.S. Luna, सबसे पहले तो यह की 6 जुलाई को अब दोबारा यहां पर कोट में सुनवाई होगी, हाला कि विजे मालिया को यहां पेशी से छूट मिल गई है, उनके वकील उनका केस लड़ेंगे, लेकिन बाहर जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछे, Mr. Luna, तो उन्होंने जिस तरह से जवाब दिया, उनका यह कहना था कि वो कोट में आपने जो कुछ भी सुना, आप वो बहुत अच्छे से समझते हैं, मुझे कुछ कहने की ज़ुरत नहीं है, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज से और उनके सवालों के जवाब देने के तरीके से यह तो साफ था कि उन्हें यहाँ पर कहीं न कहीं भारत जो कुछ भी उन पर आरोप लगा रहा है, उससे वो इत्तफाक नहीं रखते हैं। यह अब ऐसे ही महसूस किया जा सकता है, और मेरे ख्यार में उनको एक जो रलीफ मिला है कि आगे वाली हीरिंग यह उसके बाद की हीरिंग में परस्टनली पैदन नहीं होना पड़ेगा। यह उनके लिए एक रलीफ है। और बाकी देखें यह अभी लंबा मौमला है। यह उनके लिए उसके बाद 6 जुलाई को होगी, तो अभी यह कहना बहुत मुश्किल है कि अल्टिमेटली केस यह किस तरेक्शन में जा रहा है। क्योंकि क्या हुआ है, यह तो कुछ अभी बाहर आ नहीं रहा है। क्या टेंशी है, क्योंकि कैसे गौर्फ इंडिया के जो आर्गुमेंट्स हैं, उसको कैसे एक्सप्ट कर रहे हैं। क्योंकि यह तो जा रहा है कि मुस्टर मालिया अपने डिफेंस में पूरी जोर से कोशिश करेंगे कि वो इंडिया में एक्सडेट ना हो। और उनकी यह भी कोशिश रहेगी कि इस तरह से जो भी एक्शन्स बाद की तरह से लिए जा रहे हैं। वो इंको इस तरह से शो किया जाए, कि यह प्लिटिकल बंडटा है, जिसकी वज़े से वो सफर कर रहे हैं। तो क्योंकि औस प्लिटिकल नेचर डाट इस नाट कवर्ड बाइक स्टाडिशन टीटी तो उनकी यही कुश रहेगे कि वो यह कहें कि उनके खिलाव यह सारा प्लिटिकल हो रहा है बिल्कुल लेकिन मिस्टर लुना सब कुछ सामने है यहाँ पर किस तरह से बैंकों के पैसे उन्होंने यहाँ पर नहीं चुका है और ऐसे में यह कहना कि उन्हें जांच एजंसियों और भारतिय कोर्ट पर भरोसा नहीं है आखर में एक सवाल पत्रकार नहीं जब पूछा तो उन्होंने कहा कि उन्हें यहाँ पर लंडन की कोर्ट पर पूरा भरोसा है साफ दिखाता है कि वो यहाँ पर बहुत दबेश अब्दों में ही सही लेकिन यह जरूर कह गए है कि भारतिय कोर्ट पर भरोसा नहीं है की में 4 दिसंबर तक जो उनकी जमानत है उसे भी बढ़ा दिया गया है इन्वेस्टिकेटर इजन्सी जो हैं उनके खिलाफ काम करेंगे तो इसी वज़े से वह बारत पे वापस नहीं आ रहे हैं और उनको युके की कोड़ पे तर्टली कॉंफिजन्स रखना है क्योंकि अल्टिमेटली युके की पूर्टिंट इसाइड कर रहा है कि उनको एक्सट करना चाहते हैं कि क्या बता सकते हैं कि अभी 1992 में एक्सटेशन ट्रीटी साइन की गई थी और अभी तक अगर आप देखे तो पिछले 25 सालों में सिर्फ एक एक्सटेशन वह भी गुजरात रायट के केसे में लंडन से यूके से भारत पे हुआ था क्या आपको लगता है कि कितनी प्रॉबबिलिटी है इस केस में कि एक्सटेशन हो पाया अभी करीब 17 पेंडिंग केसे हैं लंडन के कोर्स में आप बिल्कुर ठीक है रहे हैं क्योंकि अभी तक जो रिकॉर्ड है उसको अगर देखें तो यह बहुत मुश्कल लगता है कि मिस्टर मालिया को वो एक् अभी शंकारा का पड़ा है नदीम सैफी का पड़ा हुआ टाइगर अनीफ का पड़ा हुआ है तो यह सब लोग काफी देश से केसे चल रहे हैं लेकिन अभी तक कोई एक्सटेशन नहीं हो पाया है और क्योंकि यूके की कोर्ट सुगरा जो हैं वो लिबर हैं और यह देख तो मुझे लगता है कि एक लंबी लड़ाई है अभी ये कुछ कहना मुश्कल होगा ठीक है कि लंबी लड़ाई है लेकिन एक फाइनेंसियल फ्रॉड का केस है और यहां पर बैंक्स के पास डॉक्मेंट्स है कि उनको लोन दिये गए थे उस लोन को कहीं और यूज किया गय है उसे नहीं उस किया गया तो क्या यह फाइनेंशियल फ्रॉड के केसे में यूमन राइट्स की डोकि इसोद नहीं होती है ऐसे केस में कि चुछ लेकिन उनको जो यूमन वाइलेशन रही है वो है कि उनको वहां पे कोई फेर ट्राइल मिलेगा या नहीं मिलेगा ये उनका में मुद्दा जो है वो ये है कि वो प्लिटिकली उनको विक्टिम बना रखा है और वो वहां पे जाएंगे तो उनको फेर ट्राइल नहीं मिलेगा उनके हुमर राइट्स रहे हैं उनकी वाइ किया हैं, कोर्ट से उनको एफ्सकॉंडिंग ऑफेंडर बोला हुआ है, तो केसे सुनके खिलाफ हैं, लेकिन कोर्ट से यह देखना है कि भी वेदर देरिज एनी काइंड ऑफ प्रुथ नहीं से सब्मिशन के यह प्रिटिकल वेंड़ेटा है, यह उनकी हुमर राइट्स की वा कि अख्ड़ वेदर देरिज गला हुआ है, यह उनकी हुमर प्रुब ऑफेंग सह यह दो जाइधना है, वेदर देरि मत क्या हैं, प्रुब ऑफेंगा हैं, वेदर प्रुब लेदितुन के वाईब के वे रहिएंगर कि लो द।बगेलीं पाहार हैं, यहार से उनकी हैं,